नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। अमेजन की जंगलों में जब आग दिखी तो भौतिकवादी दुनिया का प्रकृतिवादी प्रेम जग उठा, लेकिन यह मुद्दा बहुत जटिल है। इसे सुलझाने के लिए हमारे साथ हैं एडिटर इन चीफ प्रबीर। तो प्रबीर, सोशल मीडिया पर तस्वीर दिखी अमेजन के जंगलों में जंगलों में आग लगती हुई। जब पढ़ा तो पाया कि आग तो पहले भी लगती थी, इस बार दुगुनी आग लगी। तो इसके पीछे कारण क्या था?
वेल, एक तो है कि हर साल आग एक तरह नहीं लगता, हो सकता है कि ये कुछ हद तक प्राकृतिक घटना भी रही होगी, पर अगर हम देखें कहाँ कैसे आग लगी तो जो तस्वीर निकल के आता है ये लगता है कि ये इंसान ने लगाया है, और ख़ास तौर से जंगलों को साफ करने के लिए, जिस पे अभी तक रुकावट थी, पहले सरकारों की रुकावट थी, क्योंकि अमेज़न की अहमियत एक कार्बन स्टोरेज के तौर पे उस जंगल के रहने से उसकी वातावरण पे एक अल-, अलग असर पड़ता, बा-, बारिश वगैरह के उस पर भी इसका असर पड़ता अगर जंगल साफ हो जाएगा तो। तो इसके लिए अमेज़ॉन फॉरेस्ट के ऊपर काफ़ी निगरानी है और इसको Brazil की सरकार ने तय किया था, इसको एक हिसाब से एक नेचुरल रिजर्व की तरफ रखेंगे जिसमें बहुत ज़्यादा मैन मेड परिवर्तन हम इस पर ना करें। तो लगता है बोल्सोनारो सरकार के आने के बाद दो तरह की चीज़ें हुई है। एक तो बोल्सोनारो का ख़ास तौर से जो कह सकते हैं एंटी इंडिजिनस पीपल की रवैया है, वहाँ के अमेज़न के रहने वालों के प्रति उनका रवैया है, उसको वो इंडियंस कहते हैं, जो पुराने लोग हैं वहाँ के रहने वाले, कहते हैं कि इंडियंस के पास बहुत ज़्यादा जंगल है, तो इसीलिए इनको साफ़ करना चाहिए।
हम्म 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 हम्म
और इन्होंने ये भी कहा है, अमेरिका इस पर बहुत आगे था, उन्होंने उनके इंडियंस को तो साफ़ कर दिया, पर हम अब बहुत इनएफिशिएंट रहे तो नहीं कर पाए।
हम्म हम्म
तो इस पर एक क्या कह सकते हैं, एक वाइट नेशनलिस्ट, एक रेसिस्ट दृष्टिकोण भी अमेज़न के लोगों के प्रति इनकी रही है। और दूसरी बात है, एक बहुत, अ, पूंजीपति, अ, दृष्टिकोण बोल्सोनारो के जंगल के पीछे है कि जंगल काट के साफ करेंगे तो वहाँ लकड़ी बेच सकते हैं, वहाँ माइंस वगैरह आसानी से प्राप्त कर पाएंगे, वहाँ पर कैटल रैंचिंग कर सकते हैं जिसकी मीट के एक्सपोर्ट Brazil बहुत सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है दुनिया में, तो वो बढ़ जाएगा।
हम्म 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 हम्म
सोए की चाश वहाँ पर खेती होगी तो सोए बिक्री हो सकती है बाहर। तो एक इकोनॉमिक बेस भी रहा है, पर सिर्फ अर्थ, अर्थनीतिक अर्थशास्त्रीय दृष्टिकोण नहीं है, इस पे किसको फायदा होगा, पूंजीपति वर्गों का, और जिसको बोल्सोनारो जंगल का दान करना चाहते हैं।
हम्म
और यही वजह है कि दुनिया में बहुत जगहों पे जंगल हो, प्राकृतिक संपदा हो, लो जहाँ पर जैसे हिंदुस्तान में भी है फॉरेस्ट राइट्स एक्ट परिवर्तित किया जा रहा है, इस पे एक पूंजीवादी दृष्टिकोण है कि कैसे जिसको नेचुरल रिसोर्स को कैसे हम कैपिटल में बदल सकते हैं कुछ चंद मुट्ठी भर लोगों के फ़ायदे के लिए।
हम्म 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 हम्म।
ये दृष्टिकोण भी बोल्सोनारो की अमेज़न के प्रति रहा है और ये भी एक कारण है जिसके वजह से आग जिस तरह से बढ़ा है उसका जो आप देख सकते हैं, अगर मैप देखें तो सड़कों के बगल में से आग निकल के आगे आ जा रहा है अमेज़न में, तो इसके लगता है कि इसका पीछे ये भी बहुत बड़ा कारण रहा है इस बार।
हम्म हम्म। हम्म। इसके पीछे की राजनीति पे बात करने से पहले केवल अगर अमेजन के जंगलों की भौगोलिक उपयोगिता की बात करें, जैसे आपने अपने लेख में भी इसका जिक्र किया है कि हाइड्रोलॉजिकल इसके फ़ायदे होते हैं, जलवायु परिवर्तन को लेकर नियंत्रित भी करता है, हरा भरा इलाका है, तो ये और पूरे वहाँ के आसपास के क्षेत्रों को कैसे प्रभावित करता होगा?
देखिए, अमेज़न का दुनिया में दो तरह का फ़ायदा है। एक तो है कार्बन स्टोर जिसे कहते हैं, कार्बन रिजर्व है, वो अगर जल जाता है तो इतना कार्बन डाइऑक्साइड दुनिया में बाहर आएगा तो उसके वजह से हमारी ग्रीन हाउस इफेक्ट जिसे कह रहे हैं Climate Change और द्रुत हो जाएगा और उसको रोकना, जंगल को फिर रिजनरेट करना इतना आसान काम नहीं है। तो एक तो जंगल का कार्बन स्टोर की भूमिका इसकी है। दूसरी बात है कि वहाँ पर क्योंकि एक उस पर जिसको कहते हैं हाइड्रोलॉजिकल इम्पैक्ट होता है, ये आपके जिस पे अगर आपके पास जंगल होता है तो वहाँ पर आसपास के इलाके में उसके वजह से बारिश में भी फ़र्क पड़ता है। अगर वो उजड़ जाता है तो इलाका ड्राई हो जाता है, सूख जाता है।
हम्म हम्म।
वो देख सकते हैं कि इसीलिए हम रीग्रोथ फॉरेस्ट चाहते हैं, फॉरेस्ट फिर रीजनरेट करते हैं ताकि हरी भरी इलाके में बारिश की संभावना भी बढ़े। उसको ये अगर जंगल साफ कर दिया जाएगा तो Brazil या और दूसरे इलाके भी है, सिर्फ अमेज़न सिर्फ Brazil में नहीं और देशों में भी है, तो उन जगहों पर भी असर पड़ेगा।
हम्म हम्म। हाँ, और देशों में, हाँ।
और ये भी है कि इसका दूसरे देश का भी एक रवैया अमेज़न के प्रति है कि इसको कैसे हम इस्तेमाल करें अपने राष्ट्रीय हित में। तो ये भी सोचना पड़ेगा राष्ट्रीय हित के साथ साथ वहाँ के वातावरण पे ऐसा असर ना पड़े कि जलवायु पे ऐसा असर ना पड़े कि उसके लिए नुकसान ज़्यादा हो, ये भी देखने की ज़रूरत है।
हम्म। बहुत सारे अखबारों में और मीडिया रिपोर्टों में यह दिखता है, सामान्य ज्ञान की किताबों में दिखता है कि इसको कहा जाता है कि दुनिया का फेफड़ा है, सबसे अधिक ऑक्सीजन होता है, लेकिन क्या ऐसा है?
देखिए, ये एक काफ़ी प्रचलित है कि 20% ऑक्सीजन दुनिया की अमेज़न से आती है। ये वैज्ञानिक रूप से ठीक नहीं है और इसको फेफड़ा कहना भी गलत होगा। इस पे ऑक्सीजन जो उत्पादन होता है अमेज़न के जंगल से, 6 से 9% दुनिया की ऑक्सीजन अमेज़न से आता है और ये उतना ही करीब करीब वो कंज्यूम भी करता है। तो ऐसा नहीं जंगल सिर्फ ऑक्सीजन देता है और लेता नहीं है, इसीलिए एक हिसाब से उसका नेट कंट्रीब्यूशन से ज़ीरो से थोड़ा ज़्यादा है, पर बहुत ज़्यादा नहीं है। वास्तविक रूप वास्तविकता ये है कि सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन हमारे यहाँ जो समुद्र में जो छोटे छोटे जीव हैं उनके वजह से ये होता, उसको उसका उत्पादन जो है उसके वजह से ऑक्सीजन रीजनरेट होता है।
हम्म हम्म वहाँ। हम्म हम्म।
पर ऑक्सीजन जनरेट रीजनरेट जो है इस पे अमेज़न का खास भूमिका नहीं है।
बोल्सोनारो का यह तर्क है कि संसाधनों के लिए हम लोगों ने इसको, इसको काटने की सोचा, और दूसरे देश भी जबकि ये करते हैं, संसाधनों के लिए वो काटते हैं, तो आपको क्या लगता है कि इस पूरे तर्क की जो राजनीति है वो कहां पर फेल कर रही है अगर जलवायु परिवर्तन को देखा जाए तो?
देखिए, Climate Change का विषय में जंगल सिर्फ एक हिस्सा है। सबसे बड़ा तो यह है कि आपके जब ईंधन जलाते हैं, चाहे वो कार्बन बेस्ड को, कोयला हो या आपका हाइड्रोकार्बन बेस्ड तेल हो, तो उसका जो कार्बन डाइऑक्साइड पैदा होता है वो आसमान में जाता है और उसके वजह से हमारे यहाँ ग्रीन हाउस की इफेक्ट बढ़ रही है।
हम्म हम्म। हम्म
तो फॉसिल फ्यूल एक सबसे अन्यतम सबसे मुख्य मुख्य कारण है, हाँ, जिसका जिसके वजह से आपका Climate Change हो रहा है।
हम्म हम्म जीवाश्म ईंधन। हम्म हम्म
सवाल यह है कि जिन देश अपने जंगल को साफ कर चुके हैं, वो जब कहते हैं दूसरे देशों को जंगल रखना चाहिए, वो एक हिपोक्रिटिकल स्टेटमेंट होता है जिस और यही Climate Change का नेगोशिएशंस पेरिस एग्रीमेंट में ये एक बहुत बड़ा हिस्सा रहा है कि कौन इसका जिम्मेदार है और कौन इसको भुगत रहा है।
हम्म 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 हम्म
और Climate Change वाकई अगर होता है, जो हो रहा है और तेज़ी से बढ़ रहा है, उसको अगर हम देखें तो मुख्य रूप में उन देशों पे असर नहीं पड़ेगा जो इसका मुख्य कारण है।
हम्म हम्म
तो असर पड़ेगा उन देशों पे जो कि इस पे खास कितना कार्बन डाइऑक्साइड वो छोड़ नहीं रहे आसमान पे।
हम्म
तो एक तो एक प्रॉब्लम ये है। और दूसरी बात कि जो अपने जंगल साफ करके अब फॉसिल फ्यूल जला रहे हैं, उस पर क्या उनका क्या भूमिका होनी चाहिए, उनको कितना पैसा देना चाहिए इस एटमॉस्फेयर को ख़राब करने के लिए, इस पर भी पेरिस एग्रीमेंट पे बातचीत चल रही थी और यही चीज़ से अमेरिका मुकर के पेरिस एग्रीमेंट से निकल गया।
हम्म मुकर
और एक हिसाब से पेरिस एग्रीमेंट के एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है उसको डेड मानना चाहिए, क्योंकि अमेरिका मुख्य अगर क्या कहते हैं गुनाहगार है, वो अगर पेरिस एग्रीमेंट में नहीं है तो पेरिस एग्रीमेंट एक हिसाब से उसको लागू करना दूसरे देशों में बड़ा मुश्किल है।
हाँ। एक आद, एक आम आदमी सोचता है कि जंगल को काटेंगे तभी तो विकास कर पाएंगे, तो आपको लगता है कि क्या जंगलों के साथ संतुलन बिठा करके विकास किया जा सकता है?
देखिए, इसके एक जटिल सवाल है, सिर्फ इसको विकास का सवाल नहीं, इंसान का भी सवाल है।
हम्म हम्म बिल्कुल। हम्म
क्या उसको हमें म्यूजियम में रखना चाहिए?
बिल्कुल। हम्म
जंगल में म्यूजियम बना के उनकी एक एक हिसाब से लिविंग म्यूजियम बना ले, उनको क्या डेवलपमेंट से उनका कोई वास्तविक उनका कोई वास्ता नहीं है।
हम्म हम्म बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जो जंगल में रहने वाले लोग हैं।
जंगल जंगल में रहने वाले लोग। तो इसको अगर हमें एक रास्ता इसके लिए निकालना चाहिए जनवादी तरीके से उनके साथ मिल के ही ये व्यवस्था हमें निक, निकालनी पड़ेगी।
हम्म हम्म। हम्म।
कैसे वैज्ञानिक तरीके से हम जंगल को रख सकते हैं लोगों का विकास कर सकते हैं। प्रॉब्लम ये नहीं है कि इसको हम कर सकते नहीं इसीलिए हमारे फॉरेस्ट राइट्स एक्ट से लेकर बहुत सारी चीज़ जो बने हैं इसके वजह से बने हैं।
हम्म हम्म।
पर इसके ऊपर जब आक्रमण होता है क्यों होता है? इस पर अटैक क्यों होता है?
हम्म
अटैक इसीलिए होता है कि पूंजी की जो ज़रूरत है माइंस की वो जंगल साफ करके उसकी लकड़ी बेचने की इसके बाद जंगल के दूसरे संसाधनों को उजाड़ के एक बार मुझसे मुनाफा करना है और उस जंगल को रख के लगातार उससे एक इकोनॉमिक रिसोर्स के तौर पे इस्तेमाल करने से जो फ़ायदा है पूंजी का ज़्यादा फ़ायदा है उस जंगल के एक बार काट करके साफ करके बेच दे।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो ये जो दृष्टिकोण है पूंजीवादी दृष्टिकोण पूंजीपतियों की जो दृष्टिकोण है उससे regeneration of the forest nature का उसको बरकरार रखे उसको कैसे इस्तेमाल किया जाए ये नहीं है।
हम्म।
उसका है कि कैसे हम आज की मुनाफा निकाल पाएँ। तो पूंजी की दृष्टिकोण बड़ी संकुचित होती है और पूंजीपति के दृष्टिकोण यही होता है आज का मुनाफा न कि कल का भविष्य।
हम्म हम्म। बस अंतिम सवाल आपसे यही कि आपको नहीं लगता कि ये जंगलों का मसला जो चल रहा है ये केवल पूरी दुनिया ये पूंजीपति दृष्टिकोण से सोच रही है, तभी वो सोचते हैं कि संसाधन वहां से एग्जर्ट करेंगे फिर पूंजीपतियों को देंगे, वो विकास करेंगे, ऐसा इसका कुछ विकल्प है जो हमारे सामने नहीं आ पा रहा है?
तो विकल्प तो मैंने पहले भी जो जिक्र किया है कि जनवादी तरीके से सबकी अगर भविष्य देखना है और भविष्य की पीढ़ी की बारे में भी अगर हमें सोचना है तो हमें एक जनवादी डिस्कोर्स चाहिए। अगर जनता की प्रॉब्लम्स को हम सॉल्व करना चाहें, अगर कुछ चंद लोगों को अपना मुनाफा कमाने की राजनीति करना है तो वो चीज़ नहीं हो सकती जो जनवादी बात वातावरण में जो हम बातचीत करके सबको लेके चल सकते हैं। और आज के तारीख पे जो हमारे अखबार हो चाहे दूसरे जगहों पर जो बातचीत जो आ रही है ये वैज्ञानिक दृष्टिकोण की व्यर्थता इनमें नहीं है।
हम्म हम्म।
इनका है कि अल्टीमेटली पैसा कौन दे रहा है एक दृष्टिकोण के लिए, और इसीलिए ही क्लाइमेट डिनायल जो कहते हैं, क्लाइमेट डिनायल कोई वैज्ञानिक दृष्टिकोण से नहीं आ रही है, पर पूंजी की निजी स्वार्थ के लिए आ रही है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और स्वार्थ के लिए खरीदने के लिए कलम को मिलना इतना दिक्कत की बात तो है नहीं।
शुक्रिया इस विषय पर हमसे बातचीत करने के लिए। ध्यान से सोचेगा, इसमें पूंजीवादी दृष्टिकोण भी शामिल है। शुक्रिया, आप देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।